नमस्कार, मैं योगेश शर्मा। राजस्थान में भरतपुर के एक मंदिर से हैरान कर देने वाला वीडियो सामने आया है। यहाँ मंदिर में घुसने पर पुजारी ने दलितों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा, जिसके बाद अब इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। जहां वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरीके से लाठी डंडों से लैस पुजारी लगातार हमला कर रहे हैं। इस दौरान महिलाओं को भी बख्शा नहीं जा रहा गया पैच। इस दौरान महिलाओं को भी नहीं बख्शा गया। मंदिर के बाहर तक पुजारियों ने इन लोगों को खदेड़ दिया। दरअसल भरतपुर के रुदावल में हनुमान जी का प्रसिद्ध मंदिर है। इस मंदिर में दर्शन के लिए दलित समाज के कुछ लोग आए थे, उनके साथ महिलाएं भी थी। आरोप है कि पुजारी ने उन्हें मंदिर में प्रवेश नहीं करने दिया। इस बात को लेकर विवाद बढ़ गया। थोड़ी बहस के बाद मंदिर के सभी पुजारी लामबंद हो गए, जिसके बाद मंदिर के पुजारियों ने लाठी डंडों के से इन्हें घेर लिया और मारपीट शुरू कर दी। इस दौरान महिलाओं पर भी डंडे बरसाए गए। उनको पीटते पीटते मंदिर परिसर से बाहर खदेड़ दिया गया। मंदिर परिसर के बाहर तक ये पुजारी इनके पीछे डंडे लेकर दौड़ते दिखाई दिए। वहीं इस घटना के दौरान मंदिर में अफरा तफरी मच गई। पुजारियों के इस रूप को देखकर हर कोई हैरान था। कुछ लोगों ने इस पूरी घटना का वीडियो बना लिया, जो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस घटना का वीडियो सामने आने के बाद दलित समाज में रोष व्याप्त है। हालांकि पुलिस अधीक्षक देवेंद्र कुमार बिश्नोई ने इस पूरे मामले में जमीनी विवाद बताया है। उन्होंने कहा कि रुदावल में स्थित हनुमान मंदिर को एक समाज के लोगों ने कुछ जमीन दान दी थी और उसके बदले मंदिर ट्रस्ट ने उनको अन्य जगह जमीन दी थी। जो जमीन मंदिर के लिए दान दी गई थी उस पर रेडियां लगती हैं, जिससे मंदिर को किराया मिलता है। वहीं बताया गया कि बीते दिन जब दूसरे पक्ष के लोग मंदिर पहुंचे तो पुजारियों ने उन्हें मंदिर में घुसने से रोक लिया। इसी दौरान पुराने झगड़े के चलते बात बिगड़ गई। पुलिस अधीक्षक ने बताया कि फिलहाल पुलिस ने दोनों ही पक्ष के लोगों को शांति भंग करने की धारा में गिरफ्तार किया है। पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप देखते रहें Hind bharat.
देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए हमारा channel Hind Bharat. Like, share and subscribe करना ना भूलें।